हमार बेहनी भाई दद्धा आउ जम्मो संगवारी मल्ला मोर जय जुहार कोशा कासा और कंचन की धर्ति पराच एक अलग ही उत्सा नजरा रहा है कुछ महिने पहले मैं विदान सबा चुनाओं में भाजपा के लिए आप से आसिरवाद मांगने आया था भाजपा के हर साथी को आप समने बहुत आसिरवाद दिया हमारे सेवा भाव को मान दिया इसके लिए सबसे पहले तो मैं आप सब का रदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं अब मैं आज फिर से आपके लिए पास आशिरवाद मांगने आया हूं तीसरी बार भाजपा सरकार के लिए आपके भरपूर आशिरवाद लेने के लिए मैं आपके पास आया हूं पिछले दस साल में अपना देश बहुत आगे आया है लेकिन बहुत सारा काम बाकी है और 36 गड़ में तो मुझे पिछली सरकार ने मेरे कोई भी काम यहां आगे बढ़ने ही नहीं दिये अब विष्णुदेव जी है तो वो काम भी मुझे पूरे करने है दस साल आपने मुझे देखा है मैं लगातार आपके लिए दोड़ता रहता हूँ और नहीं दोड़ता रहता हूँ काम करता रहता हूँ और नहीं करता रहता हूँ एक भी छुट्टी लिए बेना काम करता हूँ और नहीं करता हूँ और सब आपी के लिए कर रहा हूं न, मुझे बताईए आप के लिए कर रहा हूं न, मेरे लिए तो नहीं कर रहा हूं न, बाकी नेताओं को तो अपने बच्चों के लिए कुछ करना होता है, मोदी के लिए तो आप भी मेरा परिवार है अब मुझे बताईए आप लोग तो बहुत उदार है बहुत आशिरवाद देने वाले लोग है और मैंने जब जब आपसे आशिरवाद मांगा आपने कोई कमी नहीं रखी है लेकिन आज मैं आपसे आगर करने आए हूँ अगर मोदी आप कहते हैं इतना काम करता है सब लोग सोशल मीडिया में कहते हैं मोदी कितना काम करता है अब मैं आपसे एक और बात कहना चाहता हूँ अब मोदी इतना सारा करता है क्या आपको मोदी के लिए एक गंटा निकालना चाहिए, एक गंटा निकालना चाहिए, एक गंटा निकालना चाहिए, साथ माई को बोट देने के लिए, मोदी के लिए, एक गंटा निकालोगे, जरा हाथ पर करके बताओ, निकालोगे, मोदी को वोट करोगे पक्का करोगे आपको जांजगीर चमपा से हमारी छोटी बेहन कमलेज जांगडे और राइगर से हमारा छोटा भाई रादे साम राठिया जी को भारी मतों से जिताकार दिल्ली में मेरी मदद के लिए भेजना है भेजेंगे ये दोनों मेरे साथी भारत को शक्ति शाली मनाने के लिए एक मजबूत सरकारने के लिए दिल्ली में मेरा साथ देने वाले हैं करेंगे मुझे माच चंद्रहासिवी अस्ट्रभुजी मैया शीवरी नारायर गिरोधपुरी धाम तूरी धाम दमा खेड़ा की कृपा और आप जनता जनारदन के आशिरवाद पर अतूत भरोसा है इसी भरोसे के कारणे पूरा 36 गड़ कह रहा है फिर एक बार फूर एक बार फिर एक बार साथियों आज मेरा सहुभा गया है आज यहां मंच पर मेरे साथ हुज्य आचारिय महतर राम जी राम नामी और माता सेत भाई राम नामी भी रूभरू हमें आशिरवाद देने आए हैं और मेरे लिए तो खुछी है कि 22 जन्वरी को आयोद्या में आकर के भी मुझे आशिरवाद दिया था राम नामी समाच अपनी भक्ति अपने भजान स्री राम के प्रति कि अपने समर्पान और प्रकृति प्रेम के लिए जाना जाता है कहते हैं राम नामी समाच के पुर्वजों ने डेड़ सो साल पहले ही बता दिया था कि राम मंदिर में प्रान प्रतिष्टा कब होगी मोधी के जिस मंदिर की प्रान प्रतिष्टा का सवभागे मेरा अयोध्या के जिस मंदिर की उमीद कभी देश छोड़ चुका था समने माल लिया तब तो मामला खताम नहीं होगा उस उमीद को पूरा करने का काम भारतिय जनता पार्टी ने किया है यह कमल वालों ने किया है कॉंग्रेस के लोग हम पर तंज करते से हर चुलाओं में हमें पूछा जाता था मंदिर कभ बनेगा कॉंग्रेस वाले तो आये दिन गली मौले में अरे बताओ मंदिर कभ बनेगा और नारा देते दे मंदिर वहीं बनाएंगे तारीक नहीं बताएंगे हमने उन्हें तारीक भी बताई समय भी बताया निमंत्रन भी बेजा लेकिन कॉंग्रेस के साथवे आसमान के हंकारने वह अपने आपको राम से भी बड़ा मानते हैं प्रभु राम से भी बड़ा मानते हैं और उन्हें ने प्राण प्रतिश्ट्रक के कारेकम का निमंत्रन ठुकरा दिया हमारे ऐसे संतों का वो अप्मान है कि नहीं है माता शबरी का अप्मान है कि नहीं है और ये खेत्र तो माता शबरी का स्थान है 36 गड़ तो प्रभूसरी राम का ननिहाल है मैं आप से पूछता हूँ क्या ये 36 गड़ का अप्मान है कि नहीं है ये 36 गड़ का अपमान है अग नहीं है क्या ये माता शबरी का अपमान है अग नहीं है साथियों धर्म के नाम पर देश को बाटने वाली कॉंग्रेस आजादी के बाद भी पहले दिन से तुष्टी करण में लगी हुई थी तुष्टी करण वोट्मेंक की राजलिती एक कॉंग्रेस के डियने में है तुष्टी करण के लिए कॉंग्रेस को दलीतों पिछडों आदिवास्यों का हक भी छिनना पड़े तो वो एक सेकंड नहीं लगाएंगे जबकि भाजपा सबका साथ सबका विकास के मंतर पर चलने वाली पार्टी है हमारी प्रांथविक्ता गरीब युवा महिला और किसानों का कल्यान है कॉंग्रेस ने साट साल तक देश में गरीबी हटाओं का नारा दिया और अपने नेताओं की तीजोरी भरती रही लेकिन मोदी ने नारे बाजी नहीं की मोदी ने आपसे नाता जोड़ा नारा नहीं दिया और मोदी ने दस वर्ष में पचीस करोड मेरे देश वासियों के जो गरीबी में जिन्दगी जीते थे मुसीबत में जीते थे जिनके सपने सपने बचे नहीं थे उन गरीबों को पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर निकाला है